हेलो एवरिवन और आप सब कैसे हो I hope you are good and fine आज हम स्टार्ट करेंगे integer का exercise number 1.3 हमने पहले के दो lectures में exercise 1.1, exercise 1.2 and जो properties होती है addition की, subtraction की, multiplication की and division की हिंदी में उसे क्या कहते है, जोड के गुंधर्म, घटाव के गुंधर्म, गुणाकार के गुंधर्म, भाग के गुंधर्म सभी को हमने study कर लिया है, जिससे कि हम exercise को continue कर सके, ठीक है now let's talk about exercise 1.3, ओके तो मैंने exercise 1.3 के कुछ question लिख रखे है तो अब हम उसे solve करेंगे, तो find each of the following, ओके तो हमारा first question है 3 into minus 1, अगर हम 3 into 1 करते हैं, तो क्या आता है कभी भी किसी चीज को या किसी number को हम 1 से multiply करेंगे, तो हमारा answer वही number आता है, तो 3 into 1 क्या होता है, 3, so हम पहले number लिख लेंगे, अब 3 के आगे कोई number नहीं है, मतलब क्या है, plus, so plus into minus, plus into minus मतलब जब different sign होते हैं, तब हमेशा क्या आता है, minus, और same sign होता है, तब क्या आता है, हमेशा plus, तो different sign है, इसलिए हमारे पास क्या आजाएगा, minus 3, okay, now again हमारे पास दूसरा number है, जिसे हमें multiply करना है, one से again, किसी भी number को one से multiply करेंगे, तो हमारे पास वही number आएगा, so again 316 into 1, क्या आएगा, 316, and same sign always, plus, so minus minus will be plus, okay, so now minus 15 into 0 into minus 18, तो अगर हमारे multiplication पे कहीं पे भी 0 दिख जाए, तो आपको पहले कुछ भी multiply नहीं करना है, direct answer क्या लिखना है, 0, क्यों, क्योंकि किसी भी number के साथ, अगर हम 0 का multiply करते हैं, तो answer हमेशा 0 आना है, तो यहाँ पे हमें 0 दिख गया है, तो हम answer में क्या लिख देंगे, एक बड़ा सा 0, ठीक है, let's move toward this question, तो अब यहाँ पे हमारे पास बहुत बड़ा multiplication जैसा दिख रहे, but it's not that much, so हम पहले क्या दिखेंगे, कि अगर किसी को multiply करने पे 0 के आसपास यह round of digit आता है, so let's do this, 18 into 5 into 4, सब माइनस में है, तो 5 into 4 क्या होता है, 20, minus into minus, same sign always, plus, so यहाँ पे plus आ गया, into, क्या है, minus 18, अब हमें पता है, यह plus sign मैं हटा दूँगी, तो भी चलेगा, ठीक है, plus sign हो, नहीं हो, कोई फरक नहीं पड़ता है, so अब हमें पता है, कि 18, 2s are 36, एंड यह 0, यहाँ उतार दो, यह solve हो गया, है ना, अब, इसके आगे plus है, इसके आगे minus है, तो जब भी different sign होता है, answer के आगे क्या आता है, minus, so यहाँ पे क्या आ जाएगा, minus 360, तो यह हमारा answer हो गया, find each of the following में हमारा multiplication था, multiplication हमारे complete हुए, और भी multiplication है, वो आपको homework में करने है, तो multiplication में आप direct multiplication भी कर सकते हैं, और कुछ ऐसे numbers ढूँडो, जिनका multiply करने पे आपको 10 के round off मिले, तो आपको सिर्फ आगे के digit का multiply करना होगा, और जितने 0, 10, 100 इसमें है, वो 0 आप answer में direct लगा सकते हैं, ठीक है, so now verify the following, same question हमने किया था exercise 1.2 में, verify मैंने कहा था, जब भी verify करना हो, आपको LHS का अलग से verify करना है, RHS का value अलग से verify करना है, अगर LHS and RHS equal आजाते हैं, then the equation should be verified, ठीक है, तो अब हमारे पास LHS ये है, RHS ये है, ठीक है, मैं इसी के नीचे solve कर रही हूँ, अब देखो, सबसे पहले हमें bracket solve करना होता है, ये बड़ा वाला bracket है, बड़े वाले bracket को सबसे पहले solve करना है, उसके बाद जो भी answer आएगा, उसको हम multiply करेंगे, 18 से, ओके, so plus minus, different sign always minus, so 7 minus 3 क्या होगा, 4, so हम 4 लिखेंगे, into 18 करेंगे, 18 fours are 72, ठीक है, करके देख लो, 4, it's a, क्या आता है, 32, so 32 का 2 लिख दिया, 3 हासी लो गई, 4, 1's a 4, plus 3, 7, ठीक है, तो ये आ गया हमारा LHS का answer 72, let's move toward the RHS, ये बड़े बड़े bracket दिख रहे हैं आपको दोनो, तो हमें सबसे पहले बड़े-बड़े bracket को solve करना होता है, ठीक है, तो हम बड़े-बड़े bracket को पहले solve करते हैं, चलो, इस bracket को solve करते हैं, तो 8, 7's are 56, तो 56 का मैंने 6 लिख दिया, 1's digit लिखते हैं, और जो 10's digit होता है, वो हासिल में चला जाता है, तो 7 into 1, 7, plus 5, कितना हो जाएगा, 126, और अगर आपको table आता है, तो it's very good, 18, 7's are 126 ही होता है, ठीक है, लेकिन अगर आप कुछ बड़े numbers का भे multiply करना चाहों, like 36, तो पहले, सबसे पहले आपको क्या करना है, सिर्फ 1 digit का, 1's वाले digits को multiply करो, और जो 10's वाला होगा, वो हासिल पे जाएगा, ठीक है, 126, बीच में plus है, plus लगा दो, 18 into 3, इसको भी solve करते हैं, जिससे आपको बड़े numbers का multiplication आजाएगा, तो सबसे पहले, आप इस number को, इसके 1's से multiply करोगे, 8 threza, कितना होता है, 24, तो 4 लिखो, और 2 हासिल जाने वाला है, ठीक है, और 3 बंजा, 3 plus 2, 5, 54, 18 threza क्या होता है, 54 ही होता है, ठीक है, तो इस तरीके से भी आप multiply कर सकते हो, 54 तो आ गया, लेकिन यहाँ पे एक और है, plus and minus का multiply भी हमें करना है, तो जब different sign होते हैं, तब हमेशा क्या होता है, minus, तो यहाँ पे क्या आएगा, minus, अब again, plus, minus, different sign, always, minus, तो करो, 126, minus 54, 6 में से 4 गया, हमेशा, 1's में से 1's digit, 10's में से 10's digit minus करना होता है, ठीक है, तो 6 में से 4 गया, 2, 12 में से 5 गया, 7, So, हम क्या लिखेंगे, LHS equals to RHS, hence the question is verified, ठीक है, इसका second question है, exercise में, जो की आपको homework में करना है, ठीक है, note it down in your notebook, हो गया note, तो चलो, next question की थरफ बढ़ते हैं, for any integer, A, A क्या है, आपका integer है, What is minus 1 into A is equals to, अगर किसी number को, या किसी integer को, आप minus से multiply करते हो, तो आपके पास answer क्या आएगा, So, let's do it, A आपका integer है, into आपने minus 1 किया, तो क्या answer आएगा, यहाँ पे कुछ नहीं है, मतलब plus, तो plus into minus, always different sign will be minus, And A into 1 will be A, so the answer is always minus A, note it down, ओके ठीक है, लिख लिख लिया, अब चलो, Determine the integer whose product with minus 1 is minus 2, मतलब ऐसा कौन सा integer है, जिसके साथ आप minus 1 multiply करोगे, तो आपको वो integer मेरेगा, तो यह आप कैसे find करोगे, तो देखो, ऐसा कौन सा integer है, जिसके साथ आप minus 1 multiply करने पे, आपको answer क्या मिले, minus 22, ठीक है, तो आपको वो integer find करना है, ठीक है, तो X is equals to क्या जाएगा आपके पास, minus 22, यह number multiply में है, जब equals to क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, divide में, तो minus minus, cancel out, answer क्या आएगा, 22, मतलग, अगर हम 22 को minus 1 से multiply करेंगे, तो answer minus 22 ही आना है, है न, किसी भी integer को, अगर minus 1 से multiply करते हैं, तो minus integer आता है, तो minus 22 कैसे आएगा, जब हम 22 को minus 1 से multiply करेंगे, ठीक है, तो answer will be your 22, 22, let's move toward the next question, 37 है हमारे पास, तो हम ऐसा कौन सा नंबर है, जिससे minus 1 multiply करने पे हमारे पास 37 आएगा, तो x equals to क्या होगा, ये minus 1 equals to क्यों साइट जाएगा, तो कहां जाएगा, डिवाइड में जाएगा, तो 37 divided by minus 1, तो अब ये minus आप उपर भी लिख सकते हो, और 37 divided by 1 क्या आजाएगा, 37, so it is equals to minus 37, कि minus 37 को हम minus 1 से multiply करेंगे, तो 37 आएगा, कैसे, क्योंकि minus 1 into minus 37, दोनों में minus है, जब same sign होता है, तो always क्या आजाता है, plus, तो हमारे plus, plus 37 आजाएगा, ठीक है, clear है, एक और numerical करवाओ, चलो इधर लेखो, यहाँ पर कर रही हो, ठीक है, और एक numerical, ओके, so let's suppose हमारे पास है, ठीक है, 22 ले ले लेते हैं, ठीक है, तो 22 को हम ऐसे कौन सा integer है, जिसके साथ minus 1 multiply करने पर 22 आए, तो क्या आएगा, यह minus 1 इस साइड जाएगा, तो कहां जाएगा, divide में जाएगा, तो क्या आएगा, 22 divided by minus 1, यह minus आप उपर लिख सकते हो, तो minus 2 divided by 1, तो यह नीचे का 1 की कोई value नहीं होती, तो answer क्या आगया, तुम्हारा minus 22, ठीक है, verify करना है, verify करवा देती हूँ, minus 22 into minus 1, same sign always, plus and 22 into 1 क्या आएगा, 22, तो आगया तुम्हारा answer, तो तुमने क्या multiply किया, minus 22 को multiply किया, minus 1 से, so answer क्या आएगा, minus 22, ठीक है, let's move toward the fifth question, find the product using a suitable properties, ऐसा question भी हमने 1.2 exercise में किया था, जब भी आपको किसी properties का use करना हो, तब आप क्या करोगे सबसे पहले, कुछ common निकलता है या नहीं, वो तुम्हें देखना है, तो चलो देखते है, 26 into minus 48, plus minus 48 into minus 36, यहां तो हमें दिख रहा है कि यहां पे भी minus 48 है, यहां पे भी minus 48 है, तो हम क्या करेंगे, minus 48 को common निकलेंगे, जब यहां से minus 48 निकल गया, तो क्या बचा 26, यहां 26 बचा, बीच में क्या sign है, plus का sign है, यहां से minus 48 निकल गया, क्या बचा minus 36, ओके, यहां पे minus 36 बचा, अब देखो, तो 26 plus minus 36, तो जब यह minus bracket के बाहर निकलेगा, तो plus and minus दोनों different sign हो जाएंगे, जब different sign होता है, तब क्या होता है, minus होता है, तो हम इसको क्या लिख सकते है, minus 48 into 26 minus 36, ठीक है, अब यहां पे जब minus होगा, 26 minus 36, तो answer क्या आएगा हमारा, क्या आएगा, 10 आएगा, और बड़ा number कौन सा है, 36, तो 36 के आगे क्या है, minus, तो answer में क्या आएगा, minus, ठीक है, अब किसी भी number को whole number से जब आप multiply करते हो, like 10,000, 100, तो आपको कुछ भी नहीं करना है, direct जो number आपने multiply किया है, वो number लिखो, और जितने भी 0 आपके 110,000 में है, उतने 0 आप अपने answer में लगा दो, तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, 48 into 10 है, 10 में कितने 0? एक ही है, तो हमने एक 0 लगा दिया, अब देखो, minus into minus, same sign always, plus, तो यहाँ पे क्या जाएगा, plus, so the answer is plus for 80, wrote it down in your notebook, ready, okay, so find the product using suitable properties का एक question हमने किया, next question करते हैं, तो यहाँ पे क्या है हमारे पास 15 into minus 25 into minus 4 into minus 10, तो सबसे जादा use होने वाला term है, 25 into 4, that is 100, तो हमें बता है कि 25 into 4 क्या होता है, 100, तो हम क्या करेंगे, 15 into minus 25 into 4 क्या हो गया, 100, minus minus, same sign always, plus, so यहाँ पे plus आजाएगा, into minus 10 आजाएगा, ठीक है, अब यहाँ देखो, कि यहाँ 2 0, यहाँ 3 0, into 15, तो answer में क्या जाएगा, 15 with 3 0, अब देखो, यहाँ पे minus है, बागी सब जहाँ प्लस है, तो plus into plus, same sign always, plus, अब plus into minus, different sign always, minus, यहाँ पे क्या जाएगा, minus, so that is, equals to minus 50,000, ठीक है, यह हो गया, solve, अब यहाँ देखो, bracket हमेशा पहले solve करना है, ठीक है, तो 7 into 50 minus 2 क्या होता है, 48, and 48 into 7 क्या होता है, 3 3 6, ठीक है, multiply कर लेना, आपके पास answer आजाएगा, okay, now we will solve a word problem, ठीक है, अब word problem की starting करते है, okay, so let's start the word problem, a certain freezing process required that room temperature be lowered from 40 degree Celsius, किसी चीज को freezing करने के लिए 40 degree Celsius से कम room temperature चाहिए, so at the rate of 5 degree Celsius every hour, यह decrease होता जा रहा है, so what will be the room temperature 10 hours after the process begin, तो सबसे पहले हमें क्या लिखना है, the temperature lowered every hour, ठीक है, एक घंटे में कितना temperature lower हो रहा है, 5 degree Celsius, minus 5 क्यों लिखा, क्योंकि temperature lower होता चाहरा है, ठीक है, so the temperature after 10 hours कितना होगा, ओके मुझे बताओ, कि अगर कोई चीज, तुम सबसे एक घंटे में दो काम करते हो, तो 5 घंटे में कितना करोगे, 10, तुमने क्या किया, 2 into 5, तो यहाँ पे भी एक घंटे में minus 5 degree Celsius हो रहा है, तो 10 hours में कितना होगा, क्या करोगे, multiply, तो minus 5 into 10, तो यह 10 घंटे में कितना temperature लोवर हो गया, minus 50 degree Celsius, ओके, अब room temperature कितना था, 40 degree Celsius, यह 10 hours बाद क्या हो गया, minus 50 degree Celsius, तो temperature क्या हो गया, after 10 hours, room temperature, room temperature, after 10 hours, will be, क्या होगा, 40 minus 50, अगर यह minus में ना होगे, plus में होता था, तो हम क्या घंटे, 40 plus 50, तो यह कैसे हुआ, तो देखो, यहाँ पे plus किया, minus 50, again, plus minus, different sign always, minus, so 40, minus 50 degree Celsius, is equals to minus 10 degree Celsius, which is the answer, write down it in your notebook, ओके, तो यहीं पे हमारा lecture आज का, stop करते हैं, और इसे के साथ exercise 1.3 and होती है, लेकिन इसमें और भी question है, 2-3 question ही सिर्फ left है, वो आपको करने है, अगर आपको कहीं पे भी query आती है, तो आप पूछ सकते हो, इसके बाद का question इस तरीके से है, कि अगर आपको correct question होता है, तो आपको इतने marks मिलते हैं, and incorrect होता है, तो इतने marks कम हो जाते हैं, तो आप incorrect के लिए क्या करोगे, minus लिखोगे, जितने भी number, suppose incorrect के लिए आपके 3 marks कट होते हैं, तो incorrect के लिए कितने minus 3 हो जाते हैं ठीक है and जितने correct होते हैं उसके लिए positive integers आएंगे okay so if you have any query any doubt in the exercise or anything related to this chapter you can ask me in the comment section ठीक है इस exercise की pdf आपको description पे मिल जाएगी अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो like जरूर करें and subscribe करें और आपके दोस्तों को share भी करें thank you for watching me